नमस्ते साथियो, मैं सतीश कुमारपी, बेंगलूर ग्रामेनजिला हुसकोटे तालू के सरकारी हाई स्कूल असिगाल में हिंदी अध्यापक्के तवर पर कारियरत हूँ. अब हम स्वामी इवेकानंद पाटके आगे के बाग को देखेंगे. पिचली कक्षा में हमने स्वामी इवेकानंद का जन्म, बचपन का नाम और मातापिता, नरेंद्र की सिक्षा और अध्येन काल में उनकी रुची, स्वामी इवेकानंद की किशोरावस्ता, रामकृष्ण परमहंस का परिचै, सर्वदर्म सम्मेलन में शामिल, स्वामी इवेकानंद का एतिहासिक पाशन इन सभी अंशों के बारे में जानकारी प्राप्त किये थे, अब हम स्वामी इवेकानंद पाट के आगी के बाग को देखेंगे, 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 बच्चों, अब मैं इस पाट का वाचन कर रहा हूं, मैं जैसा पड़ूंगा, आप भी वैसा दोराएंगे, प्रिष्ट संक्या, बीस से, स्वामी विवेकानंद ने भारत में भी ब्रह्मन करके भारतिये संस्कृति और सब्यता का सदपदेश दिया, उन्होंने अंद विश्वासों थता रोडियों को हटा कर धर्म का वास्थविक मर्म समझाया, सादू सन्यासी वर्ग को भी उन्होंने शांती प्राप्त करने का नया मार्ग जताया, स्वामी विवेकानंद ने समा सेवा को परमात्मा की सच्ची सेवा बतलाया, उन्होंने गरीबों की दशा सुधारने के धेय से कलकत्ता में रामकृष्ण मिशन की स्तापना की, अपने एक भाशन में उन्हों ने कहा था प्यारे देशवासियों, वीर भनों और ललकार कर कहो कि मैं भारती हूँ चार जुलाई सन 1902 को स्वामी वेकारंद परलोग सिदारे क्या इसका अनुकरन कर सकते हैं? आगे बढ़ते हैं नईये शिब्दों का अर्थ मर्म, मर्मका मतलब भेद अतवा रहस्य वाकि में प्रेव करेंगे कोई बी मुद्युत्युका मर्म नहीं जान सका ललकार, ललकार माने चुनवती कन्नडदल्ली आखुवानांता हेलती ही मकडे वाकि में प्रेव करेंगे चीनी सेना ने भारते सेना को ललकारा है तीसरा शिब्द पदलोक सिधार्ना पदलोक सिधार्ना माने मर्ना अतवा देहांध होना कन्नडदली नावु स्वर्गस्तरा दरू अतवा इहलो कवन्ने थेजिस दरू अनता हेलती वालोव मक्ले हागे वाकि बनाएंगे महात्मा गांधी जी उन्नी सव अड़तारिस में परलोक सिधार्ना अगे बड़ते हैं कुच्छ समय तक स्वामी विवेकानंद अमरीका मेही रहे और अपने बाष्नों द्वारा लोगोंको कौणसा पाटपडाया कुच्छ समय तक स्वामी विवेकानंद अमरीका मेही रहे अवर अपने बाष्नों द्वारा लोगोंको त्याग अवर सैयंका पाटपडाया मकड़े स्वामी विवेकानंद रो केलवू समय गळ उरगोन सहा अमेरिका दल्यने इरतारें अल्ली अवरु तम्म बाष्नगल मुलका त्यागामत्तों सम्यमधा बग्ये अल्लीना जनतेगे तिलिस्तारें इसके बाद वे किन-किन देशों की आत्रा की इसके बाद वे इंग्लेंड और स्विज्जर्लेंड बी गये और वहा उन्होंने सत्य अवर धर्म का प्रसार्खर भारत के गवरवको भडाया तदनन्तरदल्ली स्वामी उवी कानंदरु इंग्लेंड मत्तु स्विज्जर्लेंडिके तिरलतारें अल्ली अवरु अल्लीना जनतेगे सत्या मत्तु धर्मद बग्ये तिलिसी भारत द गवरववन्न हेच्चिस्तारें मक्डें आगे बढ़ेंगे अनीक विदेशी स्वामी जी के शिश्य बन गये उन में से किन का नाम उल्लेक निये हैं जो स्वामी जी की अनुयाईनी बनकर किस नाम से संसार में प्रसिद्ध हुई जो स्वामी जी की अनुयाईनी बनकर सिश्टर निवेदिता के नाम से संसार में प्रसिद्ध हुई देखेए बच्चों, परदे पर सिष्टर निवेधिता का चेत्र दिखाईदे रहाए ना? बच्चों, आप भाम सिष्टर निवेधिता के बारे में एक वेडियो क्लिप देखेंगे? भारतांबय्य मक्कलिगे सेवकी आगू, गेलती आगू, वडती आगू, यंद स्वामी विवेकानंदर हरक्के यन्ना? नीजा गोळी सिदा अवरा आध्रात्म कुत्री हागू नेच्चिन शिष्ये इके? अपार प्रतिभा संपन्ने, तुम्वो तारुन्यवती, साउंदर्यद खनी, मन बंदंते अनुभविस बहुदादा, भोग भाग्यवन्ना, त्रुन समानवागी कंड्लू, महत्तरद ध्येय साधनेगागी, त्यागद जीवनक्के बद्धलागी, लंडननन्न त्यजिसी, दूरद भारतक के बंदा, महान शक्ती के, चीतली, OM NAMA SHIVAYA OM NAMA SHIVAYA OM NAMA SHIVAYA हीगे, मार्च 25 रंदू, नननेंद शुव पूज माडिसी, नंतर दिक्षिन्नीडव मूलक, नन्नकुरु देवा, नननन्नू, बारतांपेगे, निवेदि सिदरू अयर्लैंडें इंद बंद नानू, इमार्गरिट एल्जिर्पत नूबल, निवेदि तणागी, बारती अरसेविगे, निवेदने कोंड़ु आहा, यंत सुधिन, नाननन्त पुण्यात्मलू, साक्षा, चिवन अवतार वनिसिकोंड, स्वामि विवेकानंदरिंद ब्रम्म चर्थ्य दिक्षे, बात सेविगे, रिड़संकल्प, परम पुण्यलू नानू, परम पुण्यलू ननन्न गुरु देवन दम्मनी दम्मनी गळलाली हरी उत्ति दध्दू, स्वाबि मान बात्त रखता, इल्लिना प्रत्यत्य पमाहिले सिख्षितालागबेकु, स्वावल्लम्भी यागबेकु, यन्नूदे ननन गुरु देवन आसे नन्न गुरु देवन आसे यंते इवर ये ये रडक्षन कलेसवले नेनौ आदरे शिस्तू सहने प्रीति करणे गळल्ली बारतीय महिडगिन्ता मेगिलारू तन्न मक्कडन्न ममक्कडन्न तोड़िय मेडि कूरिसिकोंडू रामायन महाबारत पुरान्न कोण्ने कत्रकणे नल् यंत अक्षरवल्ल सिक्ष्टनू निभरकागी होगूनू आधरे तम्म सामर्ति डैदै वरू पाष्ट्मात्य संकु तगुल्सिकोंडिद्दारे इंगल्स शीक्षन दत्तवलवू अधीकवागिदे इडी जीवसंकोलरण एलके सार्व वेध उपनिशत्त्तुगडू इं इंगल्स शीक्षन निम्माविनम्रसाव जन्यवन्नू नष्टागुडश दिरली नानू बार्तवन्नू हेग सेवसबल्ले हेगे हेगे क्या आपने देखा हैं केसा लगा अच्चा लगा ना आगे बढ़ते हैं समझाया अंधविश्वास अंधविश्वास माने कनडदली मुड़ दंविखेगलों तहेलतीवी अंग्रेजी में सूपर्टिशियस बिलीव्स इवरू मुड़ दंविखेगलों ना होगलाड़ सुदिक्के बालश्टु प्रहेतन पड़तारें जोतेगे धर्मद वास्तविका राहस्य वन्ना जनतेगे तिलिस्तारें मक्लें आगे बढ़ेंगे स्वामी वेकानंदने समाज सेवा के बारे में क्या बतलाया स्वामी वेकानंदने समाज सेवा को परमात्मा की सेवा बतलाया वे स्वयं भी समाज सेवा में लग्जातेते स्वामी वेकानंदरू मानव सेवेए देवर पूजे अन्ता जनतेगे तिलिस्तरे मकले, जोतेगे अवरे स्वतहा सेवे यली कार्य निर्त रागतारे। सन अठारा सव सतानबे में प्लेग अवर अकाल से पीडित भारत वासियों की उन्होंने बड़ी थन्मयता से सेवा की थी। गरीबोंकी दशा सुधारने के धेसे स्वामी विवेकाननदने कलकत्ता में क्या स्तापना की। स्वामी जी ने किन-किन विचारोंका बोद कराया। स्वामी जी ने अज्यान, अशिक्षा, विदेश्य अनुकरण, दास्य मनोभाव, आधी के बुरे प्रभावोंका पोद कराया। आगे बढ़ते हैं। स्वामी विवेकाननदने भारती जिनता को ललखार कर क्या केहने को कहा। अपने एक भाषन में स्वामी विवेकाननदने कहा था कि प्यारे देशवासियों वीर भनूं और ललखार कर कहो कि मैं भारती हूं। अनपड भारती, निर्धन भारती, उन्ची जाती का भारती, नीची जाती का भारती सब मेरे भाई हैं। उनकी प्रतिष्टा मेरी प्रतिष्टा हैं। उनका गवरव मेरा गवरव हैं। स्वामी विवेकानंदरों भारतिय जनत्ते यन्न उद्धेशिसी तम्मा भाष्नदल्ली इरित्ती हेलित्तरे मक्ले प्रीतिय देशवासिगले वीररागी हिम्मे इंदा हेलि नानु भारतिय निंदु अनक्षर्स्त भारतिय निर्बोदु अनविलदे इर्वन्था भारतिय निर्बोदु मेलवर्गद भारतिय निर्बोदु खेलवर्गद भारतिय निर्बोदु यल्लरू सहा नन्न सहोधररू अवर प्रख्यातिये नन्न प्रख्यातिया गिदेए अवर गोरववे नन्न गोरवा स्वामी विवेकानंद कब परलोक सिधारे? 4 जुलाई सन 1902 को स्वामी विवेकानंद परलोक सिधारे परलोक सिधारे माने मारना अतवा देहांत होना कन्नडदल्ली स्वर्गस्तरा दरू अतवा इहा लोकवन्ने तेजिसी दरू उन्त हेलती वल्मकले हागि लेकिन आजबी उनके कार्य अवर संदेश अमरहें स्वामी विवेकानंदरू 1902 जुलै नालक करंदू स्वर्गस्तराक्तर भौतिकवागी अवरू नम्म नडवे इल्देर बोवदू आधरे अवर कार्यगळू अवर संदेश गलिंद इन्दुगू सहा अमररागि दारे मकले युवादिवस आधोनिक भारत के निर्माता स्वामी विवेकानंद के जन्म दिवस को युवादिवस के रूप में मनाया जाता है हर वर्ष भारा जन्वरी को भारत में उत्सा और कुशी के साथ राष्टिय युवादिवस मनाया जाता है स्वामी विवेकनन्द अपने विचारों और अपने आधर्शों के लिए पूरी दुनिया में जाने जाते हैं उन्होंने काफी कम उम्र के अंदर ही दुनिया में अपने विचारों के चलते अपनी एक अलग ही पेचान बनाई थी उनके विचारों से युवावोंको सही दिशा मिल सके इस मकसद सही उनके जन्म दिवसको इस दिन के लिए चुना गया है स्वामी विवेकानंदर जयंती एनन प्रत्ति वर्ष जनवरी हन्नेलडरंदु राष्टीय इवधिन वन्नागी राष्टाध्यन्त आचरणेमाडलावित्ते मकले अध्यात्म सम्स्कृती बलिष्टा राष्टा निर्माणदल्ली इन्दिन इवजनत्यंगे स्वामी विवेकानंदर जीवनाधर्शगले प्रेरक्षक्ते इन्थेल्ली हेलबोधागिदे रवींदरना ठैक्वर नेकाहा अगर आभ भारतको जानना चाते है तो विवेकानंदको पडिये उनमे सबकुछ सकारात्मक है और कोच्च बीना कारात्मक नहीं रवींदरना ठैक्वर वर हेलतर मकले उन्दु वेले निवु बार्तद बग्गे तिलुको बेकोंता बैसदरे स्वामी वेकानंदर जीवनाच्चरितरे इन्दा उधी मकले महात्मा गांधी जी ने कहा मैंने उनकी किताबं को अच्ची तरह अध्येन किया है और उनके अध्येन के बाद मेरा अपने देश के प्रती जो प्रेम था वो अजार गुना हो गया है स्वामी वेकानंदर अन्ना कुरितो महात्मा गांधी जीवरु इरीती हिलतरे मकले मैने उनकी किताबं का अच्ची तरह अध्येन किया है नानु अवर पुस्थक गलन्ना बालश्टु चनागे अध्येन माडिदे ने अवर उनके अध्येन के बाद मेरा अपने देश के प्रती जो प्रेम था वो अजार गुना हो गया है नानु इपुस्थक गलन्ना अध्येन माडिद नंतरा नानेगे अनिस्तु मकले नानेगे नन्न देशदा वग्ये इर्थाकन्तावंदु प्रीती अथवा बक्ती येनिदे साविररष्टो अधिकावागिदे आगे बढेंगे जन जन भूमी तु स्वर्ग से भी है बड़ी भारत मा तेरी जे हो तु है मा सबसे प्यारी उत्तर में है हिमाले दक्षण में कन्या कुमारी तेरे चर्णों को सिंचन करे सागर की लहरे सारी जन जन भूमी तु स्वर्ग से भी है बड़ी भारत मा तेरी जै हो तु है मा सबसे प्यारी तेरी मित्ति की सुगंध को फैलाएंगे जग सारी तेरा नाम होगा रौशन देखेगी दुनिया सारी तेरा नाम होगा रौशन तु होगी सबसे न्यारी जन मी जन मभूमी तु स्वर्ग से भी है बड़ी भारत मा तेरी जै हो तु है मा सबसे प्यारी तु होगी सबसे न्यारी तु है मा सबसे प्यारी बाशाकरी के अंतरगत हमने पिछली कक्षा में कुछ नियमों के बारे में जानकारी प्राप्त किये थे और कुछ नियम है जानेंगे पिता भाई पती इन शब्दों को दियान से देखिये बच्चों कुछ पुलिंग शब्दों का स्ट्रीलिंग रोप अलग ही होता है जैसे पिता माथा भाई बेहन पती पत्नी अगला नियम जानेंगे चात्र प्रिय शिष्य इस प्रकार पुलिंग शब्दों के अंत में आप रित्ते जोडने से स्ट्रीलिंग बनता है उदारन के लिए चात्र प्रिय प्रिय शिष्य शिष्या अगला नियम जो है घोडा लडखा दास इस प्रकार पुलिंग शब्दों के अंत में इप्रत्य जोडने से स्ट्रीलिंग बनता है जैसे घोडा घोडी लडखा लडखी दास दासी आगे बढ़ेंगे इस प्रकार पुलिंग शब्दों के अंत में नी प्रत्य जोडने से स्ट्रीलिंग बनता है जैसे ओर मोरनी शेर शेरनी उन्ट उन्ट मी भाग माली सुनार इस प्रकार पुलिंग शब्द के अंत में इन प्रत्य जोडने से स्ट्रीलिंग बनती है उदान के लिए भाग भागिन माली मालिन सुनार सुनारिन अगला नीम जैनेंगे पंडित गुरू इस प्रकार पुल्लिंग शब्द के अंत में आयिन प्रत्य जोडने से स्ट्रीलिंग बनता है जैसे पंडित पंडित आयिन गुरू गुरु आयिन आगे बढ़ेंगे इन शब्दों को ध्यान से देखिये बच्चों कुत्ता भूडा डिब्बा इस प्रकार पुल्लिंग शब्दों के अंत में आ को या करने से स्ट्रीलिंग बनता है उदाहन के लिए कुत्ता, कुतिया, भूडा, बुडिया, डिब्बा, डिबिया अगला नियम देखियेंगे नायक, भालक, लेकक इस प्रकार पुल्लिंग शब्दों के अंत में आ को या करने से स्ट्रीलिंग बनता है नायक, नायिका, बालक, बालिका, लेकक, लेकिका अगला नियम भैंसा, भेंडा कुछ पुल्लिंग शब्दों के अंतिम आ को आ कर देने से स्ट्रीलिंग बनते हैं उदान के लिए बैंसा, बैंस, बेंडा, बेंड इन शब्दों को द्यान से देखिए बच्चों कौवा, चील, चीन्टी पुल्लिंग या स्ट्रीलिंग शब्द के पहले कोई स्ट्री वाचक या पुर्श वाचक शब्द लगाकर लिंग परिवर्तन करते हैं उदान के लिए खौवा, मादा खौवा, चील, मादा चील, चीन्टी, नर चीन्टी आगे बढ़ते हैं बच्चों, आपके लिए एक गत्विदी हैं इन शब्दों को इस प्रकार विवस्तित कीजिए कि सही वाच्य बन जाएं अपनी कापियों में लिखना है मैं आपको 30 सेकंड्स का समय दे रहा हूँ आपका समय शुरू हो रहा है आपका समय समप्त हो गया क्या उतर देखेंगे पहला वाक्य है रमेश क्रिकेट केलता है दूसरा वाक्य घोडा थेज दोडता है तीसरा वाक्य मैसूर में राजमहल है चवता वाक्य आपकल कहा गयते बच्चों आपनी कापियों में आपने जो लिखा है इसके साथ तोलना कीजिए सुझतक के जाजम आपमा पते रताना कीजिए के आप है प्रफंग कर दो डाओ। झाल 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 स्वामी विवेका नंद पाटका सारांश लिखिये प्रश्ण मैं दोरा रहा हूं स्वामी विवेका नंद पाटका सारांश लिखिये दोसरा प्रश्ण अनुरूपता प्रतम दो शब्दों से सूचित संबंद के अनुरूप तीसरे शब्द से संबंदित शब्द लिखिये जिस्पे पेला है विवेका नंद नरेंद् सिष्टर निवेधिता डैश, दूसरा है कलकत्ता भारत, शिकागो डैश, इन प्रिष्टों को उत्तर लिखकर आपने अध्यापक को दिखाना है, क्या दिखाएंगे? बच्चों, इस पाठ की उपरांत दिये गए अभ्यास प्रश्णों का अच्चा अभ्यास करें, आप सभी का शुबहो धनिवाद!